दोस्तों, अगर आपके सीआरटी टीवी के अंदर इस प्रकार से रेनबो कलर का प्रॉब्लम आ रहे हैं तो इसको ठीक करने का जो तरीका है आज के इस वीडियो में जान लीजिए। पहले तो अपना सीआरटी टीवी को ओपन करिए और देखिए कि इसके अंदर डस्ट जमा हुआ है कि नहीं। अगर डस्ट जमा हुआ है तो अच्छे से पीसीबी को क्लीन कर लीजिए। पीसीबी को क्लीन करने के बाद देखिए कि सीआरटी टीवी के अंदर कौन सा ऐसा कॉम्पोनेंट्स है जो कि फूका हुआ है। तो हमने जब इस टीवी को खोला तो मुझे पता चला कि इसका जो वर्टिकल आईसी है वो खराब हो चुका है। तो हमने इस जगह पे एक नया वाला सेम नंबर का वर्टिकल आईसी को लगा दिया हूँ। लगाने के बाद हमने इस टीवी को असेंबल करके देखा तो हमारे टीवी बिल्कुल ओके हो चुका है। अगर इस आईसी को बदलने के बाद भी आपका टीवी का प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगले वीडियो में आपको बताऊँगा कि इस आईसी के अलावा भी कौन सा कंपोनेंट्स हमें बदलना पड़ता है इस प्रकार से प्रॉब्लम दूर करने के लिए। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स और सीआरटी टीवी का पार्ट्स खरीदने का लिंक मिल जाएगा।